नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ मिनी समोसे की रेसिपी, क्योंकि Diwali आ रही है, मिठाई तो हम बनाते ही हैं, लेकिन कुछ नमकीन पहले से घर में बनाकर तैयार कर लें तो जो हमारे घर में मेहमान आएंगे उन्हें बहुत अच्छा लगेगा और आप कहेंगे हमने इसे घर में बनाया है, तो वो ज़रूर इसे खाना पसंद करेंगे। और दोस्तों, इन मिनी समोसे को मैं भाकरवाड़ी मसाले के साथ बनाकर तैयार करूंगी, क्योंकि एक बार इन समोसे को आप बना लेंगे तो आराम से बिना फ्रिज में रखे 15 से 20 दिन तक भी स्टोर कर सकते हैं, इवन ज़्यादा दिन भी स्टोर कर सकते हैं। तो हमारा Diwali पर हमारे ऊपर बर्डन नहीं रहेगा, हम इस तरीके के स्नैक्स पहले बना करके तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों, आइए चलिए मेरे साथ, बिल्कुल मार्केट जैसे दिखने वाले हम इन भाकरवाड़ी मसाले से तैयार मिनी समोसे को कैसे बनाते हैं। इन्हें बनाने के लिए ये 2 katori मैंने maida लिए। Maida को छान कर इस्तेमाल करें ताकि कोई भी इम्प्योरिटी होगी वो ऊपर रह जाएगी। अब आधा katori besan डाल देंगे। Besan को भी छान कर यूज करेंगे क्योंकि besan छानने से हल्का हो जाता है। आधा चम्मच अजवाइन लेंगे। अजवाइन को हथेली पर रखकर इस तरीके से मसल कर डालेंगे, इसका टेस्ट निखर कर आता है और अजवाइन डाइजेशन में हेल्प करती है। अब स्वाद के अनुसार चौथाई चम्मच नमक डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें मैंने देसी घी को मेल्ट कर लिया है और मैं इसमें 6 चम्मच, जिससे हम चावल खाते हैं, बस उसी चम्मच से नाप के डाल दिया है और इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद यदि मिश्रण इस तरीके से बाइंड होता है तो परफेक्ट मोयन है। यदि इस तरीके से बाइंड ना हो तो आप थोड़ा घी और डाल सकते हैं। अब ज़रूरत के अनुसार हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे। ये नॉर्मल पानी है और इसका टाइट डो बना करके तैयार करेंगे। पानी एक साथ ना डालें, नमक थोड़ा कम डालें क्योंकि हमारी स्टफिंग में भी नमक होगा। तो दोस्तों, मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका टाइट डो बना करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं ये एकदम मैंने सख्त तैयार किया है। अब इसे 15 से 20 मिनट के लिए ढक करके सेट होने के लिए छोड़ दूंगी। तब तक हम स्टफिंग तैयार करते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए ये मैंने imli ki khatti meethi chutney ली है, ये मैंने घर में तैयार की है। इसकी रेसिपी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। वैसे मेरे चैनल पर चटनी की प्लेलिस्ट में और भी बहुत सी चटनी आप जाकर देख सकते हैं। ये मैंने bhakharwadi masala लिया, इसको घर में बनाया, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। वैसे पिछले हफ्ते मैंने इसकी रेसिपी अपलोड की है। अब जितनी मसाले की ज़रूरत है उसे मैंने अलग katori में ले लिया है।
अब इसमें मैं एक बड़ी चम्मच ये खट्टी मीठी चटनी डाल लूँगी। चटनी एक बार में ज़्यादा ना डालें और इसे अब मैं हाथ से मिलाकर तैयार करूँगी। एक बार में ज़्यादा मीठी चटनी ना डालें क्योंकि हमें बिल्कुल इसे बाइंड करना है, गीला नहीं करना है। तो देखिए दोस्तों, मैंने मिनी समोसे के लिए परफेक्ट मसाला बना करके तैयार कर लिया है। इधर हमारे डो को लगाए हुए भी लगभग 20 मिनट हो गए हैं। अब मैं हल्का सा लगभग आधा चम्मच तेल हाथ में लूँगी और इसे अच्छी तरह से आधा से एक मिनट के लिए और मसाज दे दूँगी। तो लीजिए दोस्तों, हमारे मिनी समोसे के लिए परफेक्ट डो बन करके तैयार है। अब इसे मैं दो भागों में डिवाइड कर लूँगी। एक भाग को मैं ढक करके रख दूँगी क्योंकि एक साथ इसे खुला रखेंगे तो ये ड्राई हो जाएगा। पहले मैं आधे पोर्शन के मिनी समोसे भर कर तैयार कर लूँगी, उसके बाद बाकी बचे डो से तैयार करूँगी। अब इस आधे पोर्शन को एक बार फिर से मसाज दे लूँगी और इसे इस तरीके से कट कर लूँगी। अब कट के हुए इस डो में से मैं छोटे-छोटे पोर्शन कर लूँगी और जो ये छोटे पोर्शन किए मैंने, इसके इस तरीके से पेड़े बना करके तैयार कर लूँगी। तो हमने सभी पेड़े बना लिए हैं। अब एक पेड़े को मैं लूँगी और बेलन से इसे इस तरीके से बेलूँगी। और दोस्तों, इसे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और बहुत मोटा भी नहीं रखना है और इसे इस तरीके से ओवल शेप में हमें बेलना है। अब इसके दो पार्ट कर लूँगी और इसे इस तरीके से एक साइड में रख दूँगी। एक के ऊपर एक रखने से भी ये चिपकते नहीं हैं। तो मैंने जितना डो तैयार किया था आधा, उसका मैंने ये बेल कर तैयार करके रख लिए। अब इसकी एक पट्टी मैं हाथ में लूँगी और इस पर पानी से इस तरीके से लगा करके इसे चिपका दूँगी। ऐसा करने से फ्राई करते वक्त ये खुलते नहीं हैं। अब देखिए, हमने एक ये कैप सी तैयार कर ली है। अब इसमें हम थोड़ा सा ये भाकरवाड़ी मसाले की स्टफिंग देंगे और इसमें पानी चारों तरफ लगा लेंगे। पीछे एक प्लेट बनाऊंगी और इस तरीके से इसे दबा करके मैं इसे बंद कर दूंगी। तो लीजिए, हमारा छोटा सा मिनी समोसा बन करके तैयार है। आइए एक समोसे को स्टफ़ करके और दिखाती हूँ। पट्टी पे इस तरीके से पानी लगाइए और इसे चिपका दीजिए और हमारी सुंदर सी कैप तैयार हो गई है। अब इसमें हम थोड़ी सी स्टफिंग डालेंगे और इसे उंगली से दबा देंगे। चारों तरफ हम पानी लगाएंगे, पीछे एक फोल्ड देंगे और इसे भी दबा करके अच्छी तरह से हम बंद कर देंगे। तो लीजिए दोस्तों, हमारा ये वाला मिनी समोसा भी भर करके तैयार है। इस तरीके से दोस्तों हमने सभी मिनी समोसे भर करके तैयार कर लिए हैं। इधर कढ़ाई में हमने ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल हमें मीडियम गरम चाहिए। देखिए मैंने एक इसमें समोसा डाला है तो ये ऊपर नहीं आया, इसका मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट गर्म हुआ है, ज़्यादा गर्म नहीं हुआ है। अब जितने समोसे एक बार में आ सकते हैं उतने हम कढ़ाई में डाल देंगे और कुछ सेकंड्स के लिए इसी तरह डला रहने देंगे। उसके बाद हम इसे करछी से इस तरीके से हल्का हल्का इसे हिलाएंगे और फ्लेम हमारी लो टू मीडियम ही है। और दोस्तों इसमें थोड़ा सा हम एक बार पकने देंगे, कलर आने देंगे। देखिए दोस्तों, ये इसमें हल्का कलर आ गया,
ये हल्के हो गए, कढ़ाई में ऊपर तैर रहे हैं।
इसका मतलब ये अच्छी तरह से पक गए हैं। अब इसका कलर हमें गोल्डन करना है, उसके लिए हम फ्लेम को हल्का सा बढ़ा देंगे और अलट पलट कर गोल्डन कलर आने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। थोड़ी देर बाद देखिए दोस्तों, इनका कलर एकदम गोल्डन हो गया, ये परफेक्ट बन कर के तैयार है। अब इसे हम एक छलनी में निकाल लेंगे। ऐसा करने से जो भी एक्सेस ऑयल होगा फिर दोबारा कढ़ाई में चला जाएगा। तो देखिए हम समोसों को इस तरीके से और झटक लेंगे, जो ऑयल होगा वो निकल जाएगा। अब इसे हम एक छोटी सी प्लेट में रख लेंगे ताकि जो भी ऑयल और होगा वो भी निकल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हमारे मिनी समोसे बन कर के तैयार हैं और देखने में ये बिल्कुल हलवाई स्टाइल, बिल्कुल मार्केट जैसे लग रहे हैं और खाने में तो दोस्तों इनका टेस्ट बड़ा ही लाजवाब है। ठंडा होने पर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इन्हें भर के रख लीजिए और आराम से पंद्रह दिन तक भी आप इन्हें खा सकते हैं।
तो दोस्तों, अब की बार Diwali पर आप इन मिनी समोसे को बनाइएगा ज़रूर। आप इसे कई दिन पहले बना करके तैयार कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।